Hello dosto, मैं Vipin, आप सबका फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं यह बताऊंगा कि कैसे आप लोग where is my train application से अपना seat availability check कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर कहीं आप लोगों को एक जगह से दूसरे जगह जाना होता है ट्रेन से, तो आप लोग को ये नहीं पता होता है कि जिस ट्रेन से हम लोग को जाना है उस ट्रेन में सीट अवेलेबल है कि नहीं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं यही बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो हमारे channel technical vs Vipin को subscribe कर बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, ताकि आगे से कोई वीडियो अपलोड हो तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आप लोग को जाए। तो दोस्तों, चलिए करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले आप लोग को जाना होगा where is my train के एप्लीकेशन पर। इस पर जाने के बाद दोस्तों, कुछ लॉगिन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। तो यहाँ जो सबसे ऊपर आप लोग को टिकट का ऑप्शन दिख रहा है, सिंपली हम लोग इस पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आप लोग को जहाँ से जहाँ तक जाना है वो यहाँ पर डाल देंगे। जैसे मुझे वाराणसी जंक्शन से जाना है लोकमान्य तिलक टर्मिनस तक, और जिस डेट को जाना है यहाँ पर डेट हम लोग सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे मुझे बारह तारीख को जाना है तो मैं बारह तारीख को सिलेक्ट कर लेता हूँ। और यहाँ पर जो लिखा है जी एन मतलब जनरल कोटा, यहाँ पर जिस कोटा से जाना है आप लोग यहाँ कोटा सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे मैं जनरल कोटा जाना चाहता हूँ तो यहाँ पर जनरल कोटा सेलेक्ट कर लेता हूँ। इतना सेलेक्ट करने के बाद जो है नीचे लिखा है गूगल पर टिकट की बुकिंग करें, तो इस पर आप लोग को क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद थोड़ा वेट करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। तो आप लोग यहाँ से देख सकते हैं कि हम लोग का कितना सीट खाली है। जैसे देखिए यहाँ पर स्लीपर में आठ सौ पच्चीस रुपये इसका रेट है, यहाँ पर सीट अवेलेबल नहीं है, वेटिंग लिस्ट में इकतालीस है। और थर्ड एसी जो है इसका दो हज़ार सत्तर रुपये रेट है और एटी एट सीट यहाँ पर खाली है। इसी तरह सेकेंड सीटिंग में यहाँ पर वेटिंग लिस्ट बी ट्वेंटी है और टू ए यानी सेकेंड एसी में दो हज़ार आठ सौ रुपये इसका रेट है, चार सीट खाली है। इसी तरह और भी ट्रेनें का आप लोग देख सकते हैं। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि आप लोग को यह वीडियो समझ में आया होगा। दोस्तों, वीडियो पसंद आया तो हमारे channel technical vs Vipin को subscribe कर बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।